हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ व्रत में बनने वाली रेसिपी जिसे हमने यहाँ पे दो तरीके से बना के रेडी किया है और उसी के साथ साथ यहाँ पे बनाई है फरियाली चटपटी सी चाट। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और ये झटपट से और बिल्कुल इजी तरीके से बनने वाली रेसिपी है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलना। चैनल पर नया आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को पुश करना ना भूलना। इसके लिए मैंने यहाँ पे चार आलू हैं, ये उबले हुए और ग्रेटेड मीन्स किस लिए थे मैंने इसे किसने पे, और यहाँ पे ऐड किया है एक चौथाई कप के करीब पिसा हुआ मूंगफली के दाने का पाउडर, दो चम्मच राजगिरे का आटा और एक चम्मच के करीब है चिली फ्लेक्स, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, एक चम्मच के करीब बारीक कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा नमक अकॉर्डिंग टू अ टेस्ट। और इसे आप अच्छी तरीके से यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। इसका हमें एक डो बना के रेडी करना है और आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे डो बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसका बनाएंगे छोटी छोटी सी बॉल। इससे आप चाहें तो बॉल बड़ी भी बना सकते हैं, मैंने यहाँ पे छोटी ही बॉल बनाई है और थोड़ा सा ऑयल का यूज़ करते हुए इस तरीके से बॉल आप बना लीजिए। और सभी बॉल्स हमें इस तरीके से यहाँ पे बना के रेडी करना है और ये सब रेडी हो चुकी हैं। इधर मैंने एक बाउल में चार चम्मच के करीब राजगिरे का आटा लिया है, वह एक चौथाई चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और एक चौथाई चम्मच के करीब सेंधा नमक, एक चौथाई कप के करीब पानी। इसे आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा पानी अब हम यहाँ पे और ऐड करेंगे और टोटल मिला के मैंने यहाँ पे आधा कप पानी का यूज़ किया है। बैटर आपका ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। और ये हमने जो बॉल्स यहाँ पे बना के रेडी की है उसी में से एक बॉल हम इसमें डीप करेंगे कुछ इस तरीके से और फिर हम इस पे कोट करेंगे मूंगफली के दाने का पाउडर। ये बारीक पिसा हुआ मूंगफली के दाने का पाउडर है और कुछ इस तरीके से आप बॉल में इस तरीके से बॉल पे यहाँ पे कोट कर लीजिए और सभी बॉल्स हमें यहाँ पे कुछ इस तरीके से बना के रेडी करना है। इधर मैंने यहाँ पे गैस पे पहले से ही एक पैन में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था और ये सारी बॉल्स मेरी बन के रेडी हो चुकी हैं। और एक एक बॉल्स करके कुछ इस तरीके से हम दूरी दूरी पे यहाँ पे डालेंगे। गैस की फ्लेम रखेंगे यहाँ पे मीडियम, ऑयल आप बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म ना करें और फिर हम इसे टर्न कर लेंगे और ये दो से तीन मिनट में इजीली ऊपर से क्रिस्प हो जाएगा। हमें जस्ट इसे ऊपर से क्रिस्प करना है गोल्डन ब्राउन होने तक, क्योंकि ये अंदर से ऑलरेडी कुक है और ये हो चुके हैं। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और ये आप देख सकते हैं देखने पे कितने अच्छे लग रहे हैं, ऊपर से क्रिस्प ऑलरेडी दिख रहे हैं वो आप देख सकते हैं। इसी तरीके से अब मैंने यहाँ पे जो सेकंड मेथड है वही मैं आपको बता रही हूँ कि यहाँ पे जो हमने बैटर लिया था वही बैटर में हम कुछ तरीके इस तरीके से बॉल्स को डीप करके यहाँ पे तेल में छोड़ देंगे और ये आप बोल सकते हैं कि फरियाली आलू बड़ा का नाम आप इसे दे सकते हैं। और ये हमारा फरियाली आलू बड़े भी बन के हो जाएंगे इस तरीके से रेडी। आप किसी भी मेथड से यहाँ पे बना सकते हैं। और ये ऊपर से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे भी यहाँ पे बाहर निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। और ये दोनों तरह की दोनों तरीके से बनी हुई मेरी रेसिपी बन के रेडी हो चुकी है और दिखने में कितनी अच्छी लग रही है। और मैं आपको ये बताती हूँ, इसको तोड़ के ऊपर से क्रिस्प और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। और इसी से ही मैं फरियाली यहाँ पे चाट बना के रेडी करूँगी। और ये फरियाली आलू बड़ा है, ये भी ऊपर से क्रिस्प है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट सा। अब हम बनाएंगे फरियाली चाट। इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन पीस लिए हैं इसके। इसमें डालेंगे हम मीठा दही, तीन से चार चम्मच दही आप डाल दीजिए जितना आप खाना पसंद करें। थोड़ा सा हरी चटनी है, फरियाली चटनी, एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर, एक चुटकी काला नमक, एक चुटकी काली मिर्च का पाउडर, एक चुटकी जीरा जीरे का पाउडर और थोड़ा सा ये फरियाली चूड़ा है जो हम ऊपर से इसे इस पर डाल रहे हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कितना सॉफ्ट बनी है ये अंदर से और देखने में कितनी यमी सा लग रहा है। आप ज़रूर से ये रेसिपी ट्राई करें। आपको ये अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। तब तक के लिए thank you and bye bye.